प्रदेश सरकार द्वारा किसानों को आधोनी खेती करने पर अनुदान राशी दी जाती है। प्रदेश में भी कमी आती है और मुनाफ़ा भी अधिक होता है। गोबी और धनिये के सबजी भी उगाई है जो डबल मुनाफ़ा दे रही है। अपनी खेती पांच फिट पे गन्ना लगाता हूँ और इसके साथ मैं दो फसल और लगाता हूँ धनिया और गोबी पिछे मैंने मटर और सर्सों भी लगाई थी साथ में अभी मेरे खेत में धनिया और गोबी है। तो एक साथ में तीन फसल हो जाती है। हाँ जैसे नॉर्मल हमारे क्या है कि हम डाइफिट पे गन्ना लगाते हैं। तो जब पांच फिट पे लगा रहे हैं तो लोगों का कहना यह जब 90 लाइन में निकल रहा इतना तो 45 लाइन में कैसे निकल जाएगा। लेकिन यह नई विदी है। कई जगे हमने देखा भी है। एक बठगाओं का किसान है दिया साब। एक पुठर से है सोंबिर भाई। ठीक है। तो यह अच्छा काम कर रहे हैं इन का देखा हमने। तो वहां से थोड़ा सा एक बार ही हम जीन्द गए देखने। मेरे गाओं है। दो साल पहले जोगिंदर ने गन्ने की फसल के साथ साथ गोबी और धनिये की सबजी उगाना शुरू किया था। जोगिंदर को एक साथ तीन फसलों की खेती से प्रती एकड़ धाई लाक रुपे का मुनाफ़ा हुरा है। अब मेरा एक एकड़ में इसकी नुलाई 500 रुपे के तेल में हो रही है। अगर हम मैनुवल कराए तो वो 5,000 रुपे लेगा। पानी की इतनी बचता है जब हम पाच फिट पे लगा रहा है ना। लाइनों में जल्दी पानी आ जाता है। ठीक है कम पानी लगता है। अगर हम उसमें 90 लाइन लगाए तो ज्यादा पानी लगता है। और गंदे को फ्लेड वाला पानी नीची नमी चीए। तो पानी की भी बचता है। जैसे मारा वाटर लेवल नीचे जा रहा है। तो मुछ में भी हेल्प करते है कि आने वाली जो अमारी पीडिया है उनको बेनेफिट मिले। पाढ़ा तंजबी कसे है। मोटिवेट भी किया है। यार ये बताता हूं कि भाई क्या क्या चीज ज़रूरी है। अदूर आग्यान हमेशा तंग करता अधिने तो एक्यूपमेंट्स जरूरी है टाइम मैनेजमेंट जरूरी है तबी जाके हम इसमें कुछ कर सकते हैं प्रगती शेल किसान जोगिंदर सिंग ने बताया कि उसने देखा कि कई किसानों ने गन्य के खेत में खीरा, खीया की सबजी बोई है बेलदार सबजियों से गन्य का विकास रुख जाता है और वो ठीक से नहीं बन पाता इसलिए उन्होंने खेतों में बेलदार सबजी न उगाकर गोबी और धनिये के सबजी उगाना शुरू किया जिससे गन्य के पौधों को कोई नुकसान नहीं हुआ साथे तीनों फसलें एक साथ, एक खाद और दवाई से अच्छी पैदाबार हुए यानि कि तीनों फसलों में से गोबी की फसल से तीनों फसलों की लागत पूरी हो गई और दो फसलें बचत में आई हैं प्रदेश सरकार द्वारा किसानों को आधूनी खेती करने पर अनुदान राश्री दी जाती है आज किसान परमपरागत खेती को छोड़कर आधूनी खेती की तरफ रुख कर रहे हैं और लाखों में मुनाफ़ा कमा रहे हैं पानी पत से जनता टीवी के लिए अनिल कुमार की रिपोर्ट